इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी प्रगति कितनी धीमी गति से हो रही है। आप आज भी उन लोगों से आगे हैं जो कुछ भी करने की कोशिश नहीं करते। नमस्कार, मैं राधा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। काफ़ी दिन से वीडियो नहीं डाली थी तो आज सोचा चलो दीवा होली आ रही है नज़दीक तो थोड़ी साफ़ सफाई कर ली जाए। तो बस मैं आ गई हूँ पायल के रूम में और पायल अपने रूम को पूरा फैला के रखती है क्योंकि काम करती रहती है तो चीज़ों को जहाँ करती है काम वहीं छोड़ देती है। टाइम ही नहीं है उसके पास इतना ज़्यादा क्योंकि अर्ली मॉर्निंग चली जाती है, लेट मतलब काफ़ी पाँच बजे तक आना होता है कॉलेज से कॉलेज से तो फिर उतना टाइम भी नहीं मिलता। तो इसलिए मैं भी कर देती हूँ, मुझे भी कुछ ज़्यादा इतना काम तो होता नहीं है घर में, थोड़ा बहुत उसका भी संगवा के रखती हूँ। तो बस उसकी ही चीज़ों को मैनेज कर रही हूँ। तो मैंने सोचा कि लगे हाथ अब थोड़ी सी होली की सफाई भी हो जाएगी, तो बस इनको सबको मैनेज करके रख दूँगी उसकी किताबों को। और बीच में मैंने वीडियो बनाना क्यों बंद कर दिया, ऐसा तो है नहीं कि किसी ने मेरे को मना किया है, मना तो मेरे को कोई नहीं करता, बल्कि सपोर्ट ही करते हैं सब। मुझे कभी भी किसी चीज़ के लिए किसी ने ना फोर्स किया है ना ही रोका है। मैं जो भी करती हूँ मैं वो मेरी खुद की मर्ज़ी होती है कि मैं कब कितना क्या करना चाहती हूँ। लेकिन अभी बीच में पता नहीं मेरा मन अपने आप ही ऐसा हो गया कि मेरा मन ही नहीं किया वीडियो बनाने का। नहीं तो इस बीच में मैं दीदी हर के लिए शॉपिंग करके लाई। देखो ये पायल ने फूल बना रखे, इतना सुंदर था ना, अभी मैंने आपको दिखाया। तो ये जैसे शॉपिंग करके लाई दीदी हर के लिए, और उनकी कोथली भी मैं ही दे के आई हूँ अब की बार, क्योंकि उनको छुट्टी नहीं है तो वो नहीं आएंगे होली से पहले, ना ही अब आएगा। तो मैं बना सकती थी, अच्छे अच्छे ब्लॉग बन सकते थे, लेकिन मेरा मन नहीं था तो मैंने नहीं बनाया। मैंने सोचा अगर मन नहीं है तो मैं नहीं बनाऊंगी। और जब मेरे मन ने कहा कि नहीं मुझे वीडियो बनाना चाहिए, तो अभी मैंने तीन चार दिन पहले एक वीडियो डाला था। वो सब कपड़े मैंने कवर, कुशन कवर वगैरह बनाने के लिए ला रखे हैं, तो लेकिन अनस्टिच ही मैंने उनको कितना अच्छे से डेकोरेट किया, आप सबने देखा है। ऐसे ही अभी जब मैं उनसे सिल के बनाऊंगी तब भी आप देखना। तो अभी तो मैंने नहीं बनाया, तो फिर अब मन किया तो मैं चलो आज थोड़ा सा करते हैं। और ये सोचना कि mere channel का धीरे धीरे चल रहा है, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं, या ये सोच के मैं रुक जाऊं, तो ये तो गलत बात है। चाहे एक या दो रोज़ बढ़ रहे हैं तो उस चीज़ को मैं पॉजिटिव सोचूं तो वो भी तो कुछ ना कुछ तो मिल ही रहा है, ना के बराबर है बेशक, लेकिन मिल तो रहा ही है। तो मैं भगवान का शुक्रिया अदा करती हूँ और सब्सक्राइब कर सब्सक्राइबर का भी, जिन्होंने mere channel को सब्सक्राइब कर रखा है। तो अब मैं ये सेब संगवा रही थी, तो ये माता के कपड़े हैं जो एक साइड में रखे हैं, वो तो सब मंदिर में बिछाने के कपड़े हैं, उनको मैं अलग रखती हूँ। और ये माता की ड्रेस ही अलग रखती हूँ और लड्डू गोपाल के अलग रखती हूँ।
ये इस पैकेट में लड्डू गोपाल की कुछ न्यू ड्रेसेस भी हैं और ये चार पांच जोड़ी माता के कपड़े हैं, इनको सबको मैं सेट करके रख दूँगी। कुछ कपड़े माता के और कुछ कपड़े लड्डू गोपाल के ऐसे हैं जो उन्होंने एक बार भी नहीं पहनने हैं, अभी होली पे पहना दूँगी। और फिर नवरात्रे भी आ रहे हैं तो नवरात्रों के लिए और होली के लिए मैं बनाऊंगी भी माता के कपड़े और कपड़ा लेके आई हूँ मैं। लेकिन फिर भी अभी भी मेरे पास पांच जोड़ी हैं और एक जोड़ी माता ने पहन रखे हैं, छः जोड़ी कपड़े हैं, तीन चार और एक पाँच। अब मैं सबको इनको अलग ही रखती हूँ। इसी में मैं माता की माला वगैरह भी रख देती हूँ, जो लंबे वाली माला होती है। और ये छोटे छोटे जो भगवान जी के कपड़े होते हैं वो भी मैंने इसमें रख दिए हैं। और ये ऊन का लहंगा है जो मैंने बनाया था माता के लिए, अब थोड़ी गर्मी सी होने लगी है तो मैंने ऊन का लहंगा भी उनका उठा के रख दिया है। और ये लड्डू गोपाल के कपड़े हैं, ये मैंने पहना रखे हैं और इसमें जो है ये नए हैं। इसमें भी माता की एक ड्रेस रखी है येलो कलर की, ये मैं लाई थी, नई है ये। ये सोच रही हूँ कि इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर दूँगी, नग वगैरह लगा दूँगी तो ये सुंदर बन जाएगा लहंगा। इसी में, इसे भी मैं उसमें ही रख दूँगी। और ये भी लड्डू गोपाल के बिल्कुल न्यू कपड़े रखे हैं। और ये हैं सारे बिछाने के, इन्हें मैं एक अलग बैग में रखती हूँ, क्योंकि ना अगर कई बार ऐसा मंदिर की सफाई पायल कर रही है तो वो भी निकाल के बिछा देती है। सबको पता होता है कि मंदिर में बिछाने के कपड़े इसमें है या कहीं चौकी पे बिछाना है, कुछ भी करना है, तो सब मैं इसी में रखती हूँ। और सेब के एक खाने में रख देते हैं। और इधर का काम तो लगभग कंप्लीट हो गया है कपड़ों वाला, तो तो मैंने सोचा कि आज जब लग रही हूँ तो थोड़ा सा सामान भी देख लेती हूँ, कोई किसी चीज़ का मतलब एक्सपायरी डेट तो नहीं है, क्योंकि कई बार जल्दबाजी में हम यूज कर लेते हैं और वो नुकसान कर देती है। तो इसलिए मैं सब चीज़ों को चेक कर कर के जो ईयर एक्सपायर होने वाला है मतलब जल्दी में, तो उसको मैं पहले बाहर रख दूँगी और बाकी को अंदर। इसके बाद मैंने क्या किया कि आज वैसे तो करना नहीं था मेरे को सफाई, आज बृहस्पतिवार है, लेकिन मैंने फिर भी ज़्यादा तो झाड़ पोंछ नहीं की है। बस ये एक गिल्ला कपड़ा लेकर सेब के ऊपर जो पन्नी बिछा रखी है ना, उस पर थोड़ी धूल सी हो रही थी, तो हल्का हल्का सा बस डंडी में लगा के उसको फेर दिया है कि हल्की सी धूल हट जाएगी, क्योंकि कल एकादशी भी है और फिर सफाई मेरे को करनी थी पहले, लेकिन तीन चार दिन मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रही और फिर पैर में भी थोड़ी चोट लग गई, तो इसलिए मेरे ना चार पाँच दिन बिल्कुल वेस्ट हो गए हैं, जिसकी वजह से मैं काम नहीं कर पाई। तो आज सोच रही हूँ कि थोड़ा सा कर लूँ, कुछ कल कर लूँगी। देखो अब मैं आ गई हूँ अपने रूम में, इधर भी अच्छे से ये बेड बना दूँगी।
क्योंकि होता क्या है, पायल लेट उठती है, फिर मैं लग जाती हूँ अपने काम में पूजा वूजा करने के लिए। तो मैं फिर पूजा करने के बाद करती हूँ ये सारे काम। पहले मैं पूजा वूजा निपटा लेती हूँ, फिर उसके बाद पायल का नाश्ता, फिर वो कॉलेज चली जाती है, तो उसके बाद फिर मैं रेनू के आने से पहले तब मैं इस सबको करती हूँ। और इस समय रेनू भी आई हुई है, तो वो अपना काम कर रही है और मैं अपना काम कर रही थी, क्योंकि संगवाने का काम तो मेरा ही होता है, बेड बनाना, संगवाना, कपड़े वगैरह सब सेट करके रखना। तो यही काम मैं बस धीरे धीरे कर रही थी। और आज मैं बनाऊंगी cholai ke laddu. तो अभी सबके बाद मैं बनाने वाली हूँ cholai ke laddu. Recipe देखना, अगर आपको पसंद आए तो बताना कैसी लगी कमेंट करके। तो काम कंप्लीट हो गया है मेरा इधर का।
हेलो जी, कैसे हैं सब? तो चलिए आज बनाते हैं cholai ke laddu, क्योंकि ना पापा हमेशा बनवाते थे cholai ke laddu. जब से इनके घर में मैं आई हूँ तब से एकादशी जब होती है ना, ये रंग भरी वाली एकादशी, तो पापा हमेशा cholai ke laddu ही बनवाते थे। रीजन तो मुझे नहीं पता है, लेकिन हाँ व्रत रखते हैं तो शायद इसलिए। तो दीदी की कोतली में भी हम चुलाई और गुड़ देते हैं। और तो आज मैं भी अपने लिए ले आई, क्योंकि पायल तो बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करती इन लड्डू को खाना, तो मैं अपने लिए बस ढाई सौ ग्राम ही चुलाई लेके आई हूँ, क्योंकि कितने आठ दस लड्डू बन जाएंगे और उतने मेरे को बहुत हैं, पायल नहीं खाती है इनको। तो चलिए शुरू करते हैं, कैसे बनाते हैं तो देखते हैं मेरा तरीका कैसा है बनाने का, फिर आप बताना कमेंट करके कि आप कैसे बनाते हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। ये चुलाई है, मैंने इसमें रिता ली है परात में और कढ़ाई ले ली है। अब कढ़ाई गैस पर चढ़ाएंगे। इसमें डाल देंगे लगभग ये चार सौ ग्राम के आसपास गुड़ है जो मैं इसमें डाल रही हूँ।
और एक छोटी गिलासी हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालते हैं, ये भी मुझे ज़्यादा ही लग रहा है, लेकिन मैं इसे अच्छे से पका लूँगी। तो धीमी आंच पे गुड़ को पिघलने देंगे हम पहले। मैं अच्छे से पानी में कर देती हूँ गुड़ को हिला डुला के, ताकि चारों तरफ पानी लग जाए इसमें। और अगर कोई तिनका वगैरह दिख जाता है तो उसको भी अभी निकाल दूँगी। और धीमी आंच पे आप इसको छोड़ दें, मुश्किल से पाँच मिनट लगते हैं, गुड़ पूरा तरह पिघल जाता है। और कैसा करना है हमें ये भी मैं आपको दिखाऊंगी अभी। मैं जैसे करती हूँ, मैं केवल वो वाला तरीका बताऊंगी आपको, सबका तरीका अलग-अलग हो सकता है बनाने का।
क्योंकि सब जगह अलग अलग तरह से चीज़ें बनती हैं। तो मैं ये नहीं कह रही कि भाई मैं कुछ अलग कर रही हूँ। तो अभी देखो ये गुड़ पिघलना शुरू हो गया। अभी देखो जैसे मैंने चमचे में ये चाशनी ली है तो झाग एकदम ख़त्म हो जा रहे हैं। तो अभी ये कच्ची है। जब हम इसे बाद में देखेंगे झाग चमचे में काफ़ी देर तक रहने चाहिए, तब ये देखो अभी देख रहे हैं आप उठा रहे हैं तो झाग काफ़ी अच्छे हैं। तो अब ये ऑलमोस्ट बन गई है। देखो अब ये फ्लफ़ी सी लग रही है। तो ये गाढ़ी हो गई है काफ़ी। तो अब इसे नीचे उतार लूँगी मैं, यहाँ रख लूँगी। और चुलाई कम है तो इसलिए मैं कढ़ाई में ही डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो धीरे धीरे डाल लें आप और आराम से मिलाएं, क्योंकि ये बिखरती बहुत है। आप कितने भी अच्छे से बना लो फिर भी थोड़ी बहुत बिखर ही जाती है। तो ऐसे बाहर से मैं इसे अंदर की तरफ करूँ, क्योंकि ये अंदर से बाहर की तरफ करूँ तो कढ़ाई के किनारों में से बाहर भाग जाएगी। और इनको गरम गरम जितनी जल्दी आप बना सकते हैं ना उतना अच्छा रहता है। थोड़ी देर बाद क्या होता है, इसका कण सा मर जाता है तो उसकी वजह से ये बरक जाते हैं। तो आप इनको क्या करें, फटाफट मिला के और जल्दी जल्दी बना दें। अगर ज़्यादा संख्या में बनाने हैं तब भी आधा किलो एक साथ मिला सकते हो आप, नहीं तो बनाने वाले दो होने चाहिए। अगर इससे ज़्यादा बनानी है आपको तो वो जल्दी जल्दी बन जाए, क्योंकि ठंडे होने के बाद फिर ये बंधते नहीं हैं। मैंने कई बार ट्राई करा है, तो मुझे जब बनाने होते हैं मैं आधा किलो के मैं जल्दी जल्दी बना देती हूँ, फिर दोबारा चाशनी डाल लेती हूँ। तो ये एक ट्रिक है, आप हाथ पे पानी लगाए ऐसे हल्का सा, ना तो आपको ये गर्म लगेंगे लड्डू, ना चाशनी आपके हाथ पे चिपकेगी, और ऐसा आपको फटाफट लड्डू बनते चले जाएंगे। देखो कितने प्यारे बन गए हैं। बस ऐसे ही मैं फटाफट ऐसे ऊपर ऊपर से उठाती रहूँगी, सारी को नहीं लाऊंगी ताकि ठंडी हो जाएगी, वरना तो फिर गरम गरम के ही बनते हैं ये। और मैं ऐसे ही बनाती हूँ। आप जैसे भी बनाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप कैसे बनाते हैं। हमारे यहाँ तो मेरी मम्मी भी ऐसे ही बनाती थी और दीदी हर भी ऐसे ही बनाती हैं, जो मेरी नंदे हैं। तो जी मैंने तो ऐसे ही बनाए हैं। और अभी आपको मैं दिखाती हूँ कि कितने बने हैं। एक पाव चुलाई से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। तो लीजिए बन के तैयार है लड्डू चुलाई के।
लीजिए जी, दस मिनट में बन के तैयार है cholai ke laddu. और मैंने आपको बताया था कि एक पाव चौलाई से आठ या दस लड्डू बनेंगे, तो नौ लड्डू तो बड़े बड़े बन गए हैं और एक ही छोटा बना है।
और तरीका आपने देख ही लिया है, बहुत इजी है बनाना। बस हल्का सा हाथ पे पानी लगा के आप अगर बनाएंगे ना तो आपका हाथ जलेगा ना चिपकेगा और ना लड्डू ऐसे बरक जाते हैं। चीनी के अगर बनाना चाहते हैं आप चीनी के भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने कभी चीनी के नहीं बनाए हैं, मैं हमेशा गुड़ के ही बनाती हूँ। और सभी ऑलमोस्ट गुड़ के ही बनाते हैं, कोई एक आध चीनी का बनाता होगा, हमारे यहाँ तो सब गुड़ के ही खाते हैं। तो ये कल एकादशी की तैयारी है, लड्डू बन गए हैं। अब होली की तैयारी शुरू हो जाएंगी, देखते हैं क्या क्या बनाते हैं, जो भी बनाएंगे आपके साथ शेयर करेंगे। तो अभी आप भी बनाइए cholai ke laddu और इन्जॉय करिए एकादशी पे। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्ते और राधे राधे।